वेलकम टू माई चैनल इजी कुकिंग नमस्कर दोस्तों मैं पृरिती मेरे तरफ से आप सबको विजय दशमी का प्रणाम मैं आज बना रहे हूँ पोकोनाट स्वीट्स नारियल का ये मीठा बेंगल का एक ट्राडिशनल स्वीट है आज के दिन बेंगल का हर घर में ये बनता है और सबको बाटा जाता है ये मीठा बनाना बहुत ही आसान है बहुत जल्दी बन जाता है और खाने में भी अच्छा लगता है सिर्फ नारियल और चीनी से आप बना सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं मैं तीन पीस नारियल को ग्रेट करके रखी हूँ और चीनी ली हूँ 500 ग्राम अभी चीनी के साथ नारियल को अच्छे से स्मैस करेंगे चीनी का क्वांटिटी पर्फेक्ली नहीं बता सकते हैं क्योंकि नारियल का साइज के हिसाब से ये डिपेंट करता है पूरा वीडियो देखिए तो आपको एक आइडिया आजाएगा कितना चीनी लगेगा और अभी तक आप अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हो तो जल्दी से जल्दी कर दीजिए और पास में बेल आइकोन को प्रेस कर दीजिए तक कि मैं जो भी वीडियो अप्लोड करूंगी उसका नोटिपिकेसन आपके पास पहुँच जाएगा अब डिरेक्ट कड़ाई में भी ऐसे कर सकते हैं लेकिन उसमें बहुत क्यारफुली करना पड़ता है नहीं तो नीचे जल जाएगा देखिए यह रेडी हो गया है हाथ में यह ऐसे लड्डू बन रहा है तो इसको अभी हम लोग कूप करेंगे अभी कड़ाई में दे रही हूं लोटू मीडियम फ्लेम यूज करना है कंटिनू चलाना है और स्पैचुला से ऐसे स्मेस करना है अब दूसरा कुछ भी यूज कर सकते हैं स्मेस करने के लिए चीनी पिखलना स्टार्ट हो गया है इसलिए यह गिला हो रहा है इसको ड्राई करना है लेकिन हाई फ्लेम बिल्कुल यूज नहीं करना है नहीं तो नीचे से जल जाएगा 6-7 मिनिट में यह ड्राई हो जाता है अभी इसमें दे रही हूँ 1 टेबिल स्पून इलाइची पाउडर और एक बड़ा चमच मिल्क पाउडर मिल्क पाउडर के बदले में अब लोग खुआ खीर और माओं भी यूज कर सकते हैं अच्छे से मिक्स करना है आप अगर सिर्फ नारियल और चीनी से बनाएंगे तो ओ भी अच्छा लगेगा लगवग यह ड्राई हो चुका है करही से अलग हो जा रहा है और एक जगा में हो जा रहा है मतलब यह रेडी हो गया है फिर भी हम लोग एक बर चेक कर लेंगे हाथ को थोड़ा गीला कर लीजिए थोड़ा सा लेके ऐसे लड़्डू का सेब दीछे देखे यह लड़्डू बन रहा है मतलब यह हो गया है अभी इससे हम लोग मिठा बना लेंगे गर्मा गर्मी इसको बनाना पड़ता है ठंडा हो जाने से यह ड्राइ हो जाता है तब सेप नहीं दे पाएंगे थोड़ा साइट में कटोड़ी में पानी रखी हाथ को गिला कीजिए और ऐसे बॉल सेप दे दे रहिए यह हो गया नारियल का लड़्डू इसको तो आप ऐसे बना सकते है और दस बड़ा दिन आराम से श्टोर कर सकते है बीना फ्रिज में श्टोर कर सकते एक एया टाइट कॉंटेनर में रख दीजिए और एक प्रोसेस भी है उसको भी मैं दिखाऊंगी आप मोल्ड से भी डिजाइन बना सकते हैं अगर मोल्ड नहीं है तो मैं दिखाऊंगी चामत से अब लोग कैसे डिजाइन बनाएंगे दूसरा प्रोसेस यह है आप थोड़ा थोड़ा करके मिक्सी में इसको ग्राइंड कर लीजिए और उससे बनाईए पेश्ट करके जो मिठा बनाते हैं वो खाने में बहुत अच्छा लगता है मुँमें देने से ही मेल्ट हो जाता है लेकिन पूरा नारियल को एक ही साथ में पेश्ट मत कीजिए थोड़ा पेश्ट कीजिए बना लीजे उसके बाद फिर पेश्ट कीजिए कि एक साथ अगर पेश्ट बना लेंगे तो ट्राइ हो जाएगा कूकोनट उसको और सेब में नहीं दे पाएंगे देखिए मैं मोल्ड यूस करके बहुत सारा सेबदी हूँ सबसे आसान तो लड़ू बनाना है सबके घर में तो छोटा मोटा पुझा होता ही रहता है तब नारियल से ये मीठा बना लीजिए ये मीठा तो बहुत असानी से बन जाता है और ये मीठा को प्रसाद में चराईए मार्केट में जो ड्राइ कोकोनट पाउडर मिलता है उससे भी आप लोग ये मीठा बना सकते हैं तीस से चालिस मिनिट के अंदर ये मीठा बनके रेडी हो जाता है बना सकते हैं अब भी दिखा रही हूँ चामच के सायता से आप लोग कैसे बनाएंगे थोड़ा बड़ा साइच का चामच लेने से अच्छा है अब ही इसके उपर में एक नाइप से डिजाइन कर दीजिए ये बहुत ही आसान है आप लोग अपना हिसाब से भी बना सकते हैं देखिए रेडी हो गया है नारियल का संदेस दीखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है तो आप लोग भी घर में जरूर बनाईए और सबका मुँ मेठा किजिए दो तिन घंटा बाद ये मेठा का कालर और भी हुआइट हो जाएगा तो आप लोग घर में जरूर बनाईए और परमंट करके बताईए कैसा लगा और मेरा ये रेसिप अगर अच्छ लगा है तो प्लीज लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए थैंक यू